नमस्कार दोस्तों, मैं Dev Kumar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने M T D news channel में। दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता ही होगा कि पाँच फरवरी को Pearls case की सुनवाई थी सुप्रीम कोर्ट में, लेकिन दोस्तों कोई अहम फैसला नहीं लिया गया। और दोस्तों कुछ महत्वपूर्ण बातें पता चली हैं Pearls case के बारे में मुझे। और दोस्तों इस वीडियो में आपको पता चलेगा कि आखिर सुप्रीम कोर्ट क्यों बार बार तारीख पे तारीख दे रही है और आपका पैसा मिलने में आखिर क्यों इतना समय लग रहा है। तो दोस्तों इस वीडियो को प्लीज़ आप पूरा देखें, नहीं तो दोस्तों pacl case में क्या चल रहा है, निवेशकों का पैसा मिलने में इतना समय क्यों लग रहा है, ये आपको पता नहीं चल पाएगा। तो दोस्तों आपसे हाथ जोड़कर विनती है कि प्लीज़ आप इस वीडियो को पूरा देखें एकदम लास्ट तक। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो के नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है तो उस पर क्लिक करें, और दोस्तों अगर सब्सक्राइब का बटन सफ़ेद है तो क्लिक ना करें। तो चलिए दोस्तों अब वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप पिछले कई दिनों से देख रहे होंगे कि लगातार सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई की तारीख बदल रही है। पहले छब्बीस फरवरी थी, फिर तेरह फरवरी हुई, फिर पाँच फरवरी और अब सात फरवरी और अब दोस्तों आठ फरवरी को भी है सुनवाई। तो दोस्तों आपको लग रहा होगा इतनी जल्दी जल्दी सुनवाई हो रही है तो ज़रूर हो सकता है निवेशकों का पैसा जल्द मिल जाए। तो दोस्तों अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो बिल्कुल आप गलत सोच रहे हैं। यह सुनवाई की तारीख बदलती रहेंगी, लेकिन दोस्तों जिस फैसले का आप इंतज़ार कर रहे हैं वह फैसला इतनी जल्दी नहीं आएगा। क्योंकि दोस्तों आप लोग यह सोच रहे होंगे कि Pearls case की इतनी जल्दी जल्दी सुनवाई हो रही है तो ज़रूर कुछ अहम फैसला निवेशकों के हित में लिया जाएगा। मैं भी दोस्तों पहले यही सोच रहा था, लेकिन दोस्तों जब मैंने इसके बारे में अच्छे से पता किया तो मुझे पता चला कि यह सुनवाई तो किसी और वजह से हो रही है। दोस्तों यह केस pacl वर्सेस सेबी का है, लेकिन दोस्तों इस केस के अंदर हजारों लोगों द्वारा ऑब्जेक्शन उठाए गए हैं जिनके ऊपर सुप्रीम कोर्ट में बहस होती रहती है। दोस्तों ये जो अभी पाँच फरवरी को सुनवाई हुई उसमें भी बहस सेबी और पर्ल्स कंपनी के बीच नहीं बल्कि सेबी और उन लोगों के बीच में हुई जिन लोगों ने इस केस में ऑब्जेक्शन उठाया है। तो दोस्तों आप लोग सोच रहे होंगे ये कौन लोग हैं और ऑब्जेक्शन क्यों उठा रहे हैं और इससे आपको क्या नुकसान होगा। तो दोस्तों जैसा कि आप हमारी स्क्रीन पर देख रहे होंगे यह सब ऑब्जेक्टर की लिस्ट है जिन लोगों ने इस केस में ऑब्जेक्शन उठाए हैं। और दोस्तों यह ऑब्जेक्टर कौन है और इन्होंने ऑब्जेक्शन क्यों उठाया है और इनके ऑब्जेक्शन उठाने से आपका क्या नुकसान होगा, तो दोस्तों यह भी आपको आगे वीडियो में पता चल जाएगा। प्लीज़ आप वीडियो को पूरा लास्ट तक देखते रहें और ध्यान से सुनें। दोस्तों जिन लोगों को नहीं पता कि ऑब्जेक्शन क्या होता है, तो दोस्तों ऑब्जेक्शन का मतलब होता है आपत्ति, यानी कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले से आपत्ति। दोस्तों आज से तीन साल पहले सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया था कि पल्स की सभी संपत्तियों को बेचकर निवेशकों का पैसा लौटाया जाए। दोस्तों, इस फैसले से सभी पल्स निवेशक खुश हुए, लेकिन कई लोगों को इस फैसले से आपत्ति हुई और उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में ऑब्जेक्शन उठाया। दोस्तों, आप लोग सोच रहे होंगे इस फैसले से किसको आपत्ति हो सकती है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता होगा कि पल्स कंपनी निवेशकों का पैसा जमीनों में निवेश करती थी और दोस्तों इस कंपनी से कई और भी छोटी मोटी कंपनियां जुड़ी थी जिनके बारे में शायद आपको पता नहीं होगा, या हो सकता है कुछ लोगों को पता हो। और उन कंपनियों के सैकड़ों डायरेक्टर्स और प्रमोटर्स थे जिनके नाम पर पल्स की करोड़ों की जमीन थी। तो दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर जिन लोगों ने ऑब्जेक्शन उठाया है, जिनकी लिस्ट आपको हमारे स्क्रीन पर दिख रही है, ये वही लोग हैं जो पल्स कंपनी अथवा उससे जुड़े हुए कई छोटी कंपनियों के डायरेक्टर्स और प्रमोटर्स हैं, जिनके नाम पर पल्स की करोड़ों की संपत्ति है। लेकिन अब वह संपत्ति लोढ़ा कमेटी से अटैच्ड है। अब उन डायरेक्टर्स और प्रमोटर्स ने यह कह के ऑब्जेक्शन उठाया है कि वो ज़मीनें हमारी पर्सनल है, ना कि पल्स कंपनी की, तो वह लोढ़ा कमेटी उस ज़मीनों को कैसे बेच सकती है। तो दोस्तों, मैं आप सबको बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट ने कई ऐसे ऑब्जेक्शन को खारिज कर दिया क्योंकि वह कोर्ट में यह साबित नहीं कर सके कि वह ज़मीन उनकी पर्सनल है। दोस्तों, आप हमारी स्क्रीन पर देख रहे होंगे यह कोर्ट का ऑर्डर है जिन लोगों के ऑब्जेक्शन खारिज हुए हैं। तो दोस्तों, वैसे तो ऑब्जेक्शन सैकड़ों लोगों ने उठाया है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने अभी तक कुछ ही लोगों के ऑब्जेक्शन को खारिज किया है। और दोस्तों, अभी और भी कई ऑब्जेक्शन पर सुनवाई होनी है। तो दोस्तों, यह जो इतनी जल्दी जल्दी कोर्ट में सुनवाई हो रही है, तो इसमें जिन लोगों ने ऑब्जेक्शन उठाए थे उनकी सुनवाई होती है। और दोस्तों, पल्स निवेशकों को उनका पैसा मिलने में इतना समय लग रहा है, इसका भी यही कारण है, क्योंकि दोस्तों आप सबका पैसा तो पल्स कंपनी की ज़मीनें बेचकर ही मिलेगी। अगर पल्स की ज़मीनें बेचने पर ही ऑब्जेक्शन उठाया जाएगा तो पल्स की ज़मीनें कैसे बिकेगी और आप सबका पैसा कैसे मिलेगा। दोस्तों, आपका पैसा जल्द से जल्द मिले, इसलिए सुप्रीम कोर्ट में हर दो तीन दिन में पल्स केस की सुनवाई होती रहती है। तो दोस्तों, आप हमारे स्क्रीन पर देख रहे होंगे कि अगली सुनवाई आठ फरवरी को है, फिर बारह फरवरी को, फिर चौदह फरवरी को, और फिर सोलह फरवरी को, और फिर बीस फरवरी को, और फिर बाईस फरवरी को। तो दोस्तों, ऐसे ही पल्स केस की सुप्रीम कोर्ट में डेली सुनवाई यह दो दिन पे या तीन दिन पे पल्स केस की सुनवाई हो रही है। लेकिन दोस्तों, इससे आप यह ना समझें कि इन पल्स केस की सुनवाई में सेबी अपने रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट को दिखाती है। तो दोस्तों, ये जो इतनी जल्दी जल्दी पल्स केस की सुनवाई होगी, तो ये दोस्तों जिन लोगों ने ऑब्जेक्शन उठाए हैं इस केस में, यह उनकी सुनवाई होगी।
और दोस्तों जिस फैसले का आप सभी पल्स निवेशकों को इंतज़ार है वह अभी इतनी जल्दी नहीं आएगा, क्योंकि दोस्तों चार महीने पहले सुप्रीम कोर्ट ने सेबी को आदेश दिया था कि पल्स निवेशकों का जितना भी पैसा जमा है उसका दस परसेंट जल्द से जल्द सभी पल्स निवेशकों को लौटाया जाए। तो दोस्तों अभी सेबी उसी आदेश का पालन कर रही है और अभी निवेशकों को पैसा मिलने में कम से कम अप्रैल तक इंतजार करना होगा, वो भी उन निवेशकों को जिन्होंने कि ढाई हज़ार या ढाई हज़ार से कम पैसा जमा किया है। क्योंकि दोस्तों अभी सेबी ने ऐसे ही छोटे निवेशकों से रिफंड के लिए आवेदन मांगे हैं और फिर इसके बाद बड़े निवेशकों को पैसा मिलेगा। तो दोस्तों आशा करता हूं कि आपको मेरी बात यह समझ में आई होगी। अगर दोस्तों आपको अधिक जानकारी चाहिए तो आप हमारी वेबसाइट पर भी जाके चेक कर सकते हैं। आप डायरेक्ट गूगल पर जाइए और M T D news dot in search कीजिए तो दोस्तों सबसे ऊपर हमारी वेबसाइट आ जाएगी, M T D news, जानिए देश दुनिया की हर खबर। तो दोस्तों आपको इस पर क्लिक करना है और दोस्तों आपको सभी पल्स की न्यूज़ हमारे वेबसाइट पर भी मिल जाएगी, आप वहां से भी अच्छे से न्यूज़ को पढ़ सकते हैं। और दोस्तों अगर आप हमारे फेसबुक पेज से अभी तक नहीं जुड़े हैं तो हमारे फेसबुक पेज की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और दोस्तों डायरेक्ट आप फेसबुक पर भी M T D news search कर सकते हैं। आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो कर लें ताकि दोस्तों आपको हमारे फेसबुक पेज द्वारा भी पल्स की अपडेट मिलती रहे और आप हमारे चैनल से भी जुड़े रहें। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अब मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में कुछ और भी नई जानकारी के साथ। तो दोस्तों अगर आपको ये सब मेरी बात समझ में आई है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए। तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। गुड बाय दोस्तों।